अपचन एवं अरुची यानि खाना अच्छे से नहीं पच्छता हो हजम नहीं होता हो और अरुची यानि खाने में खाने के लिए भूंक भी नहीं लगती है तो उसमें क्या करना है कि अध्रक का बहुत ही अच्छा प्रियोग है कि आधे चम्मच अध्रक की चट्ने बनाना ह उस चटनी में स्वाधानसार सेनदव नमक मिलाना है और भोजन करने से आदा घंटा पहले सुभह और साम सेवन करना है इससे खाना अच्छे से पचने भी लगता है और भूख भी बढ़ जाती है अब हम इसको इस लोक की मदद से जानेंगे कहा गया है बोजन अग्रे सदा पत्यम लवड अद्रक भक्षडम यानि भोजन के पहले नमक और अद्रक का भक्षड करना चाहिए यानि खाना चाहिए और वह पत्थ बताया गया है यानि हितकारी बताया गया है पत्थ मतलब अगनी को बढ़ाता है, जो हमारी पाचक अगनी होती है, जिसकी पाचक अगनी कमजूर है, खाना अच्छे से नहीं पचता है, यह भूख कम लगती है, तो यह अगनी को बढ़ाता है, जिससे की खाना अच्छे से पचे और भूख लगे, रुच्यम, रुच्यम यानि खाने म में रुची को बढ़ाता है जिवा कंठ विसोधनम जिवा की और कंठ की सुध्धी करता है तो वहां पर रोगों की संभावना भी कम रहती है धन्यवाद